नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Mahagathbandhan की सरकार की डोर धीरे धीरे कमजोर होती जा रही है, जहां इस Mahagathbandhan सरकार के भीतर खाने जो भी कुछ चल रहा है वो किसी से छिपा नहीं है। आरजेडी बनाम जदयू की टकरार जारी है। एक ही सरकार के विभिन्न दल आपस में विभिन्न मुद्दों को लेकर भिड़ते हुए नजर आ रहे हैं। एक मुद्दे पर नीतीश कुमार के खिलाफ बयानबाजी होती है तो किसी मुद्दे पर तेजस्वी यादव के खिलाफ एक्शन लिया जाता है। अब ऐसे में तीन ऐसी बड़ी समस्याएं हैं जिससे लालू और नीतीश की टेंशन बढ़ी हुई है। नीतीश कुमार को ये तीन बड़ी समस्याओं को समझना बेहद जरूरी है, वरना Mahagathbandhan में कभी भी कुछ भी हो सकता है। दरअसल आरजेडी के साथ हाथ मिलाना bihar के CM nitish kumar के लिए चुनौती समर में बड़ी चुनौती बनकर उभरेगा। इसके साथ ही कई ऐसे फैक्टर हैं जो bihar में Mahagathbandhan का खेल बिगाड़ सकते हैं। शराबबंदी कानून पर नीतीश का जो रुख है वो उन परिवारों को तो कभी रास नहीं आएगा जिनके घर का कोई सदस्य जहरीली शराब पीने से मौत के मुंह में समा गया, आंखों की रोशनी गंवाकर खाट का स्थायी मेहमान बन गया। उन्हें, उन्हें भी शराबबंदी कानून से कोफ्त है जिनके घर का कमाऊ आदमी शराब पीने या बेचने के जुर्म में जेल में बंद है। नीतीश के लिए समस्या वो लोग भी खड़े करेंगे जो एक दशक से नियोजित शिक्षक बनकर इस इंतजार में थे कि शिक्षक नियुक्ति नियमावली जब बनेगी तो उन्हें भी सरकारी शिक्षक का ओहदा मिल जाएगा और तमाम सरकारी सुविधाओं के वे हकदार हो जाएंगे। नीतीश को नाराजगी उनकी भी झेलनी पड़ेगी जिन्होंने शिक्षक प्रशिक्षण के बाद टीईटी या एसटीईटी पास कर लिया है और वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं। बेकाबू अपराध और मुंह चढ़ाते भ्रष्टाचार तो यकीनन नीतीश के सुशासन के दावे की धज्जी उड़ा देंगे। Mahagathbandhan के भीतर आपसी कलह और नीतीश के जनादेश के अपमान की आदत भी उनके लिए मुसीबत पैदा कर देगी। गौरतलब है कि शराबबंदी कानून के तहत पकड़े जाने और सजा के बारे में ये आंकड़े देखें। शराबबंदी कानून साल 2016 में लागू हुआ। अक्टूबर 2022 तक शराबबंदी कानून के तहत 4 लाख मामले दर्ज किए गए। तकरीबन 4.5 लाख लोग गिरफ्तार किए गए। इनमें लगभग 1.4 लाख लोगों पर ही मुकदमा चला। सिर्फ 1300 लोगों को दोषी ठहराया गया। CM nitish kumar सर्वेक्षण के आंकड़े बताकर इतराते हैं कि bihar में करीब 2 करोड़ लोगों ने शराब का सेवन छोड़ दिया। हालांकि इन आंकड़ों में सच्चाई नहीं दिखती, इसीलिए कि पुलिस की लापरवाही या मिलीभगत से bihar में पड़ोसी राज्यों से शराब की आवक बदस्तूर है। शराब के धंधेबाजों से पुलिस के पिटने मार खाने की सूचनाएं भी समय-समय पर आती ही रहती है।
कमाई के चक्कर में अवैध कारोबारी शराब कम बनाने के पैमाने का भी ख्याल नहीं करते। नतीजा ये कि शराब जहरीली होती जाती है। सारण जिले के बाद पूर्वी चंपारण में जहरीली शराब से ढाई दर्जन से अधिक लोगों की मौत के बाद ये मामला गरमाया, लेकिन नीतीश ने मरने वाले के परिवारों को मुआवजा देने की घोषणा कर विवाद बढ़ने से रोक दिया था। नीतीश कुमार को सुशासन बाबू कहा जाता है, लेकिन अब उन्हें कुशासन बाबू और पलटी राम के नाम से भी जाना जा रहा है। जहां तीन ऐसे मुद्दे हैं जो bihar की सियासी पिच पर नीतीश कुमार के लिए बड़ी टेंशन पैदा कर सकते हैं और इससे नीतीश कुमार के फिसलने की संभावनाएं एक बार फिर बेहद तेज है। पहला मुद्दा शराबबंदी कानून है। दूसरा मुद्दा नियोजित शिक्षक जो पिछले कई सालों से नई शिक्षक नियमावली का इंतजार कर रहे थे उनका है। तीसरा मुद्दा टीईटी और एसटीईटी पास कर चुके उन अभ्यर्थियों का है जो वैकेंसी का पिछले कई सालों से इंतजार कर रहे हैं। अब देखने वाली बात तो ये है कि जो जनादेश नीतीश कुमार को लेकर एक समय में bihar में बना था वो कहां तक आने वाले चुनाव में नजर आता है। क्या नीतीश कुमार का बोलबाला एक बार फिर bihar में देखने को मिलेगा या लोगों की नाराजगी नीतीश कुमार को अर्श से फर्श पर लाकर खड़ा कर देगी। फिलहाल इस अपडेट में इतना ही। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रहे News4Nation में। नमस्कार।